हेलो दोस्तो, वेलकम तो और यूटूब चानल, आज हम बहुत इंपोर्टन टॉपिक पर बार्थ कर दे वाले हैं, जो हर फ्रेशर के मन में आता है, प्लेस्मेंट हो गए आप मेरा, मैं नवकरी पर लग चुका हूँ, बढ़ अब मुझे कमपनी में जाने के बाद क्या काम म तो मुझे डेवलपर ही बनाएंगे क्या, क्या मुझे टेस्टर तो नहीं बना देंगे, बहुत सारे सवाल है, मैं इन सारे सवालों का जवाब इस वीडियो में स्टेप बाइ स्टेप देने वाला हूँ, गाइस, मैं कीरन, हांडर अब्दर कीरन अकेडेमी, चल अब वीड चांप---- सब्सक्राइबcribe क्या क्यामप सब्सक्राइब को में सारे सब्सक्राइब ह nuclear, meant दिए ले देख जाइक्या कंपनी के पैस जह पर व्यापनी विछ वहू हूं को डाला जाएक्या, कहां बहुत जाएकि जहां अगर बड़ी कंपनी में जाते हो वीप्रो इंफो, स्टि आप यह सबस्क्राइब करते हैं अब बल्क हाइरिंग का मतलब क्या हुआ उनको नहीं पता रहता है आपको developer बनाएंगे या tester बनाएं बट मैं आपको बहुत अच्छा advice देना चाहूंगा जैसी आप company में जाते हो company choice करेगी आपको क्या देना है अब आपकी choice है आपको करना है या नहीं करना है तो फिर आपके job छोड़ दोगे नो जौब नहीं छोड़ना है वही रहना है बट जो फिल्ड में आपको जाना है जैसे आपको developer बना है और उन्होंने tester बना दिया कर तो कुछ नहीं सकते बड़ी मुश्किल से तो break मिला है जाके नवकरी नहीं छोड़नी है बट side by side developer का preparation करना है ताकि आप future में एक साल बाद अगर इंटरू देते हो तो आप developer बन सकते हो बहुत सिंपल है गाइस का अगर आपको अभी देखिए आप पहले logic समझने का कोई भी एक काम जब हम करते है तो उस काम के पीछे केवल पाच से दस परसंट इंपॉर्टन काम होता है नबबे परसंट अन्यस्री वाला काम होता है और एक प्रोजेट का कोड लिखा जाता है अगर लिखने के पीछे बहुत सारी चीज़े होती है उस प्रोड़क को बनान ढ़िखने तो एक प्रोजेक्ट में अगर सव लोग है तो सव में से केवल दस लोग जो है वो डेवलपर बन रहे दस लोग टेस्टर बन रहे असी लोग अभी बचे हुए हैं ये असी लोग में से आप भी हो सकते हैं खिसली आपको जो बनना है जरूर बनिये उसके पीछे लगते रहिए उस चीज़ को आप पढ़ाई कि यह जैसे मेरे को जाना है भी डेटाबेस पढ़ते रही है आपको डेवलपर बना दिया टेंसिन नहीं लेना है डेवलपर रहते रहते डेटाबेस का प्रिप्रेशन कीजिए और एक देड़ साल का जब एक्स्पिरिंस हो जाएगा तो कंपणी छोड़ दीजिए बहुत सिंपल है कि कहने का मतलब मेरा यह था गई कि मैं अगर सिलेक्ट हुआ तो मुझे क्या मिलेगा मैंने बोला कॉलेज केमपस में अगर आप से लेक्ट होते हो आपको कुछ भी मिल सकता है अब चोटे इंस्ट्यूट में क्या होता है वहाँ पर आप जावा का ट्रेणिंग करते हैं एच्बी में डालेंगे वह सकता है थोड़ी possibility कम होती है बल्क hiring का मतलब है हम तुम्हें कहीं पे भी डालेंगे और चोटी जो हाइरिंग होती है जहां पे दो तीन वेकंसी होती है वहां फिक्स होता है कि तुम्हें जावार में डालना है या किस में डालना है गाइस मैं बहुत जल्द और भी एक वीडियो बनाता हूँ जिसके अंदर मैं बताऊंगा आपको कि कुनसी कुनसी फिल्ड आप तो आपको इस वीडियो में मैंने जो बताना चाहा कोई फिक्स नहीं है और आपको भी लालच नहीं करना है कि मुझे डेवलपर ही बनना है मुझे टेश्टर ही बनना है जो बनाना है बनाने दीजिए कंपनी को पहले जॉप लीजिए मेरे दूसरे वीडियो में मैंने बताया हुआ है job is mandatory package को secondary बनाई है वैसे ही इस वीडियो में कहना चाहूंगा job mandatory है वहाँ जाके क्या करना है वो बाद में देखा जाएगा जाते ही कोई आपको बहुत बड़ा काम नहीं करना है anyway guys so my basic topic पर हमेशाँ वीडियो लेके आ रहो बार बार लेके आ रहो consistently मेरे expectation है कि आप इन वीडियो को समझो दूसरों को समझाओ शेर करो आपको कुछ पसंद नहीं आता है इसमें का comment में लिखिए आपको मेरे से कुछ और चाहिए comment में लिखिए मैं उन topic पर वीडियो ले आऊंगा share कीजिए like कीजिए thank you I'll come back again हुआ हुआ है